नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ video editing का एक ऐसा एप्लीकेशन जो कि ना केवल धमाकेदार है बल्कि बिल्कुल फ्री भी है। यहाँ तक कि इस ऐप में प्रो, प्रीमियम, प्लस बाई करने जैसा कुछ है ही नहीं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ vita app की, जो कि आज की डेट में मोबाइल में video editing के लिए सबसे शानदार ऐप बन चुका है। यह ऐप ना केवल बाकी के मोबाइल video editing app से बेहतर है बल्कि पीसी के कई video editing सॉफ्टवेयर से भी बेहतर है, अगर आपको बेसिक video editing की ज़रूरत है तो। चलिए इस वीडियो में मैं आपको इसी ऐप के फीचर्स और टूल्स को एक एक करके समझाऊंगा। वीडियो थोड़ा लेंदी जा सकता है, लेकिन अगर आप video editing सीखना चाहते हैं या एक बिगिनर हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर से vita app को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ऐप ओपन करें। अब सबसे पहले सेटिंग आइकन पर प्रेस करें और जो वीटा वाटरमार्क इनेबल है इसको डिसेबल कर दें। अब आपकी वीडियोस पर कोई वाटरमार्क नहीं आएगा। यहाँ से अपनी वीडियोस का रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं, जिस भी रेजोल्यूशन में आपको अपनी वीडियोस को एक्सपोर्ट करना है। यहाँ आपको अपने सारे प्रोजेक्ट्स मिलेंगे। यहाँ आपको टेम्पलेट्स मिलेंगी। टेम्पलेट्स की मदद से आप छोटे मोटे मज़ेदार वीडियोस कुछ ही मिनटों में बना सकते हैं। इसके लिए कोई टेम्पलेट सेलेक्ट करें और यूज़ now पर टैप करें।
Remember this melody.
अब इस टेम्पलेट के लिए 5 फ़ोटो सेलेक्ट करें इस जैसी वीडियो बनाने के लिए और फिर यहाँ प्रेस करें और वीडियो तैयार। न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए प्लस वाले बटन पर प्रेस करें। अब गैलरी से वीडियोस और फ़ोटो सेलेक्ट करें जिनकी मदद से आपको एक फाइनल वीडियो बनाना है। इसके बाद क्लिप्स टाइमलाइन पर ऐड हो जाएंगी। यहाँ प्लस वाले बटन पर क्लिक करके आप मोर वीडियोस और फ़ोटोज़ ऐड कर सकते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं ट्रांजिशंस की। आप दो क्लिप्स के बीच में ट्रांजिशंस इफेक्ट लगा सकते हैं। vita app में आपको 50 से ज़्यादा ट्रांजिशंस इफेक्ट मिलते हैं जो बहुत ही शानदार हैं। अब एडिट सेक्शन में जाते हैं। यहाँ से आप सेलेक्टेड क्लिप को स्प्लिट, रिवर्स, कॉपी, डिलीट वगैरह कर सकते हैं।
स्प्लिट करने के लिए टाइम रूलर को उस जगह पर ले जाएं जहां से आपको क्लिप को स्प्लिट करना है और फिर इस स्प्लिट पर प्रेस करें और वीडियो क्लिप उस जगह से स्प्लिट हो जाएगी। वीडियो क्लिप की स्पीड कम या ज़्यादा करने के लिए स्पीड टूल का इस्तेमाल करके आप वीडियो की स्पीड को चेंज कर सकते हैं। रिवर्स टूल का इस्तेमाल करके आप किसी वीडियो को रिवर्स कर सकते हैं। इस टूल का इस्तेमाल आपने शायद कई टिकटॉक वीडियोस में देखा होगा। अगर वीडियो का साउंड थोड़ा कम या ज़्यादा है तो वॉल्यूम टूल की मदद से आप वॉल्यूम लेवल को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आपको किसी क्लिप की जगह कोई दूसरी वीडियो या फ़ोटो इस्तेमाल करनी है तो उस क्लिप को सेलेक्ट करें और रिप्लेस पर प्रेस करें। अब यहाँ गैलरी से उस दूसरी क्लिप को ऐड कर लें। किसी क्लिप को डुप्लीकेट करने के लिए कॉपी टूल पर प्रेस करें। इसके बाद वह क्लिप डुप्लीकेट हो जाएगी। क्लिप को डिलीट करने के लिए सिंपली उसको सेलेक्ट करें और डिलीट पर प्रेस करें। रोटेट टूल की मदद से आप अपनी क्लिप को अपनी ज़रूरत के हिसाब से रोटेट कर सकते हैं। अब इसके बाद रेशियो सेक्शन में जाएं और अपने प्रोजेक्ट का रेशियो सेट करें। उदाहरण के लिए अगर आप वीडियो एक्सपोर्ट करने के बाद Instagram पर शेयर करोगे तो 1:1 सेट करें। इसी तरह अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्रोजेक्ट का रेशियो सेट कर लें। अब चलते हैं इफेक्ट सेक्शन में, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। इफेक्ट सेक्शन का इस्तेमाल करके आप वीडियोस को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। ज़्यादातर video editing सॉफ्टवेयर में केवल कुछ ही इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, लेकिन vita app में 300 से ज़्यादा शानदार इफेक्ट्स मौजूद हैं जो कि बिल्कुल फ्री हैं। वीडियोस में इफेक्ट लगाने के लिए इफेक्ट सेक्शन की डिफरेंट कैटेगरीज में से किसी एक इफेक्ट को सेलेक्ट करें और टिक बटन पर प्रेस करें। इसके बाद इफेक्ट टाइमलाइन पर ऐड हो जाएगा। अब आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इस इफेक्ट को एडजस्ट कर लें। टेक्स्ट ऐड करने के लिए टेक्स्ट बटन पर प्रेस करें। यहाँ कोई टेक्स्ट एंटर करें। इसके बाद फॉन्ट चूज़ करें। आप चाहें तो टेक्स्ट में कलर, बॉर्डर, शेडो, लेबल भी ऐड कर सकते हैं। अलाइन पर जाकर टेक्स्ट की पोजीशन सेट करें और स्पेस पर जाकर टेक्स्ट के लेटर्स और लाइंस की स्पेसिंग को एडजस्ट कर सकते हो। स्टाइल पर जाकर टेक्स्ट को थोड़ा और स्टाइलिश कर सकोगे। यहाँ आपको 100 से भी ज़्यादा स्टाइल मिल जाएंगी। एनिमेशन पर जाकर टेक्स्ट में एनिमेशन ऐड करें क्योंकि यह व्यूअर्स पर अच्छा इंप्रेशन छोड़ता है। यहाँ 37 टेक्स्ट एनिमेशन अवेलेबल हैं।
म्यूज़िक ऐड करने के लिए म्यूज़िक सेक्शन में जाएं और vita app की लाइब्रेरी से म्यूज़िक चूज़ करें, या फिर आप अपने डिवाइस के म्यूज़िक को भी ऐड कर सकते हैं। इतना ही नहीं, आप चाहें तो किसी वीडियो से म्यूज़िक एक्सट्रैक्ट करके भी यहाँ ऐड कर सकोगे। स्टिकर सेक्शन में 1200 से भी ज़्यादा स्टिकर्स अवेलेबल हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगे। ये स्टिकर्स आपकी वीडियो को शानदार बनाने में काफ़ी मदद करेंगे। किसी क्लिप के ऊपर एक और क्लिप ऐड करनी हो तो PIP button पर प्रेस करें और फिर गैलरी से क्लिप को सेलेक्ट करें। इसके बाद क्लिप को अपनी ज़रूरत के हिसाब से यूज़ कर लें। फ़ोटो एडिटिंग की तरह आप वीडियोस में भी फ़िल्टर्स लगा सकते हैं। इसके लिए फ़िल्टर सेक्शन में 30 अलग अलग तरह के फ़िल्टर्स मौजूद हैं। बैकग्राउंड सेक्शन में जाकर आप कोई बैकग्राउंड इमेज या वीडियो चूज़ कर सकते हो। स्केल सेक्शन में जाकर आप वीडियोस को सेलेक्टेड रेशियो में छोटा या बड़ा कर सकते हो। ऑर्डर सेक्शन में आप टाइमलाइन की क्लिप्स को रीऑर्डर कर सकोगे। यहाँ से आप क्लिप्स को डिलीट भी कर सकते हो। मैंने आपको सभी टूल से एक एक करके इंट्रोड्यूस करा दिया है। अब यह आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर है कि कैसे आप इन सभी टूल्स का इस्तेमाल करके बढ़िया से बढ़िया वीडियो बनाते हो। जो वीडियो आप इस समय अभी देख रहे हो, यह वीडियो भी मैंने इसी vita app से बनाई है। अगर आपको इस ऐप से video editing में कोई परेशानी आ रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं उसका रिप्लाई डेफिनेटली करूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।